आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हाय, तो क्वेश्चन है identify the type of transport labelled. जो लेबल्ड है बताना है इनमें से कौन सा ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ठीक है। आप क्वेश्चन में देख रहे हो कुछ फिगर गिवन है। फर्स्ट जो फिगर है उसमें कैरियर प्रोटीन है और बताना है ए कौन सा ट्रांसपोर्ट कर रहा है। सेकंड बताना है ए और बी कुछ मेंशन है कौन सा ट्रांसपोर्ट है, और थर्ड ए और बी बताना है कौन कौन सा ये ट्रांसपोर्ट पॉसिबल है। और कुछ स्टेटमेंट हमारे पास कुछ सॉरी ऑप्शंस गिवन है, ठीक है, कि जो हमारा फर्स्ट का जो फर्स्ट है ये पैसिव होगा या फिर जो हमारा सेकंड है ये एक्टिव होगा या फैसिलिटेटेड होगा। तो ऐसे कुछ ऑप्शंस गिवन है, तो हमें मैच करना है करेक्ट क्या होगा। It's a very easy question, एकदम जो स्टेटमेंट में गिवन है आप उसको देखो। देखो पहला है हमारे पास में कि क्या हो सकता है, डायग्राम देखो, फिगर आप देखो, इसमें ए है और पॉइंट किया गया है इस तरफ और केवल एक ही यहाँ पे मार्क है, यानी एक ही डंडा यहाँ पर है। एक का मतलब यानी ये हमारी सेल मेम्ब्रेन है और कैरियर प्रोटीन है। तो ट्रांसपोर्ट कौन सा हो रहा है, केवल एक ही डायरेक्शन में मार्क करा हुआ है, तो इसका मतलब ये तो ऑब्वियसली यूनिपोर्ट होगा। यूनिपोर्ट क्यों होगा, फिगर आप देखो, केवल एक तरफ मार्किंग की गई है। यूनी का मतलब होता है ओनली वन, और पोर्ट का मतलब तो आपको पता ही है कि ट्रांसपोर्ट केवल एक ही डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट हो रहा है, एक ही तरफ ट्रांसपोर्ट हो रहा है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन तो यूनिपोर्ट ही होगा। अब ऑप्शन देखते हैं कौन सा करेक्ट मैच कर रहा है। थ्री का फर्स्ट यूनिपोर्ट है और फोर्थ का फर्स्ट, यानी इन दोनों में से कुछ ऑप्शन हो सकता है। पैसिव नहीं होगा, सिम्पोर्ट भी नहीं होगा। अब बताया कि यूनी कैसे हमने आइडेंटिफाई किया, बिकॉज यूनी मतलब only one type of transport, तो that is only possible in the case of three या फोर में ही पॉसिबल है, ठीक है। अब हम बात करते हैं फर्स्ट, ये हमने बात करी है कि यूनी हो गया, इसका आंसर यूनिपोर्ट हो जाएगा। सेकंड देखते हैं, सेकंड में ए फिगर गिवन है और बी फिगर गिवन है, ठीक है, और ए की डायरेक्शन इस तरफ है और बी की डायरेक्शन उसके एंटी है, यानी ए की डायरेक्शन अगर ऐसी है और जो बी की डायरेक्शन है वो उसके एकदम ऑपोजिट है। एंटी कह लो, एंटी मतलब उसके केवल ऑपोजिट या ऑपोजिट कह लो, एक ही बात है। एंटी मतलब कोई भी काम के ऑपोजिट काम करना, उसे बोलते हैं एंटी। आप देखो एक यहाँ है और बी उसके एकदम उल्टा है, तो यानी ये किस तरीके का ट्रांसपोर्ट हो गया, क्लियर क्लियर कट गिवन है फिगर में, डायरेक्शंस गिवन है, तो यानी ये एंटी पोर्ट हो गया। अब देखते हैं एंटी पोर्ट कहाँ गिवन है। इतना तो हमने कंफर्म कर लिया था कि थ्री का जो फर्स्ट वाला होगा वो यूनिपोर्ट ही होगा। तो यूनिपोर्ट कहाँ पे आ रहा था, थ्री फोर्थ में, यानी इनमें से कुछ ऑप्शन होगा। अब सेकंड देखते हैं, अभी हमने देखा यहाँ पे ये एंटीपोर्ट ही होगा क्योंकि डायरेक्शंस एकदम इनकी ऑपोजिट है। एंटीपोर्ट, एंटीपोर्ट कहाँ है, अगेन वो थ्री के सेकंड पार्ट में, यानी ये ऑप्शन एकदम सही होगा। अब देखते हैं थर्ड क्या कह रहा है इसका, ठीक है।
थर्ड कह रहा है, देखो थर्ड में फिगर गिवन है हमारे पास ए, जिसकी डायरेक्शन एक तर, एक सेम तरफ है और बी की डायरेक्शन भी सेम ही तरफ है, यानी डायरेक्शन क्या हो गई, सेम, यानी साथ साथ दोनों की डायरेक्शंस क्या हो गई, सेम, या फिर मैं बोलूंगी टुगेदर, यानी सात डायरेक्शंस हो गई। तो इसको हम क्या कहते हैं, सिम्पोर्ट। जब दोनों मॉलिक्यूल एक साथ ट्रेवल कर रहे हैं, सिम्पोर्ट, सिम मतलब साथ में, टुगेदर, टू मॉलिक्यूल्स जब साथ में ट्रेवल कर रहे हैं, आर ट्रेवलिंग टुगेदर, साथ में ट्रेवल करना दो मॉलिक्यूल्स का, उसको हम बोलेंगे हमारा सिम्पोर्ट। तो यानी थर्ड का ऑप्शन हमारा सिम्पोर्ट ही होगा। अब ऑप्शन देख लो, एकदम बिल्कुल करेक्ट है। बी क्यों था एंटीपोर्ट बताया, क्योंकि डायरेक्शन दोनों की अलग अलग थी। तो हमारे ऐसे हमारा आंसर क्या हो गया, थ्री का जो फर्स्ट है वो यूनीपोर्ट है, थ्री का जो सेकंड पार्ट है वो है एंटीपोर्ट, और थ्री का जो थर्ड पार्ट है वो है सिम्पोर्ट। तो हमारा आंसर हो गया three is the correct option, तीसरा हमारा सही आंसर है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।